कि नमस्कार दोस्तो एडवेंचर यूटूब चैनल पे एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है और आज है डे थ्री हमारे राइड का वेकाने राइड का और ये सामने आप देख रहे हो सन्राइज होते हुए हमने पिछले ब्लोग में आपको संसेट होते हुए दिखाय प्रूड कुछ है नहीं कि विल्कुल समतल जगह है और देखो यह सामने से आप वह सम वाले रजारे हैं यहां के लोग भी इतने अच्छे हैं यहां की क्लाइमेट भी बहुत अच्छा है यानि प्रतेक चीज घूमने के लिए तो भाई लाजवाब है मन ही नहीं करता है यह वाई तैसील है और यहां पर कपिल मुनी का आश्रम है तो हम कपिल मुनी का आश्रम आपको नहीं दिखा सकते क्योंकि सायद बंद होगा और हमें जल्दी भी आज घर पहुंचना है और हमें करनी है लगबग 500 क्लिम्टर की राइड तो इसलिए हम इसको स्किप करते हैं यह वो मैंने स्किप करना पड़ा और हम जा रहे हैं अब गुरु जंभेश्वर जी के मंदर में तो यहां से है लगबग 1 किलो मिटर विश्णोई समाज का बहुती बड़ा मंदिर है और गुरु जंभेश्वर जी नहीं विश्णोई संपरदाय की स्थापना की थी तो यह है म मंदिर संग्वर्मर से बना हुआ है और बहुत ही खूबसूरत मंदिर है कि अब कभी बिकानेर यार राजस्तान में आते हो इस साइड में आते हो तो आपको जरूर देखना चाहिए बहुत ही खूबसूरत मंदिर है मैं एक बार फिर से आपको व्यू दिखा देता हूँ ब तो बहार से ही पर्मिशन लेकि पर्मिशन लेकि बहार से फोटो थोड़ सा वीडियो बनाया है तो यह था विश्णोई समाज के सनस्ताफा के गुरु जंभेश और महाराज जी का बहुत ही बहुत ही मंदिर और विश्णोई नाम इसलिए पड़ा संपरदाय का कि 29 नेम बनाये 29 बीस नो इसलिए बन गया विश्णोई तो अब चलते हैं हम सीधे समराथल धोरा बहुत ही फेमस जगह है वहाँ पर है क्या यह वहाँ चलके ही पता चलेगा अभी तक तो हमें बज्जू से चलने के बाद हम कहीं धोरे दिखाई दिये नहीं सूरी देवता ज कहते हैं जो रेट के जो टीले होते हैं उनको यहां पर राज्तान में धोरे कहते हैं तो अभी यहां चलागव एड़ किलोमेटर है यह समरातल धोरा विश्णोई समाज के लिए जो जम्भो जी जमभेश और महाराची है उनका मंदिर है साइब नहीं है कि समरातल क्योंकि महाराची मंदर यहां भी मंदर है अब यहां देखते हैं कि मंदर किनका है और वहीं चलके आपको नजार दिख रहे हैं दूर से जब देख रहा हूँ है तो बहुत ही ब्यूटिफल और सुन्दर नजार दिख रहे हैं वाकि हम अंदर चलके ही देख पाएंगे वहां पर है क्या बताते हैं वहाई ताला व्या वो है या नहीं है देखते हैं गुरु जम्भेश्वर गोसाला सनस्तन यह देवो सामने धोरे तो हम पहुंच गए हैं समराथल धोरा यहां भी मंदिर गुरु जम्भेश्वर जी काई है तो अभी आपको उपर चलके दिखाता हूँ चार उत्रफ के नजारी यहां पर कोई भी नहीं दिख रहा है हमें चार उत्रफ कि मेरे साथ जो आया था बुआजियक लड़का सुबास वो ही है और इसके लाव कोई भी नहीं दिख रहा है मंदिर के उपर आके यहां पर इस समाधी इस्तले अब हमें कर्फरम है भी नहीं कि यहां पर है क्या नै कोई बताने वाला है नै किस से हम पोच सकते हैं यह चार तरब धोरे देखिए दूर तक रेगिस्तान के नजारे कितना ब्यूटिफुल नजारा दिख रहा है आपको तो दोस्तों यही वीडियो अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं लाइक भी कर सकते हैं यह अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइब कर दीजिए लेकि देव संग्बर मर से बनावा मंदिर है बहुत ही साप सुतरा है यहां पर बस परिशान यह हुई हमें कि यहां पर कोई है नहीं बताने वाला पूछने वाला तो हैं लेकिन बताने वाला कोई नहीं है किस से पूछें क्या इस्ट्री है क्या नहीं है तो उसके लिए भाई मा पोइंट बना रखा है ये वन्ने जीव अभ्यरने ही एक तरह से और यहाँ पर विश्णोई समाज का भोजयदा प्रभाव है यहाँ पर आप आके देखोगे तो जीवों के परती जो दया और जो रहेम और जो जीवों के परती प्यार है ना बै अद्भूत है इन लोगों का म नमन करता हूँ इन लोगों की स्यवा भाव को अभी चलते हैं नीचे और वापस मुकाम चलते हैं और उसके बाद में सीधे घर चलते हैं रास्ते में कोई व्यू आएंगे तो हम आपको बताएंगे लिए रस्ते में एक गव साला है उसका व्यू आपको जरूर तो उसके बाद में हमें एक भाई मिले रामकुमार बिस्नोई जी कोलायच से हैं संयोग बस उन आगोर से आ रहे थे और हमारे लिए अच्छा संयोग हुआ तो उन्होंने हमें बताया कि यहाँ पर एक गव साला है तो उसको देखिए हम उसको स्किप कर देते साइद हम उसे नोर्मल गव साला समझते कि जैसे हमारे यहाँ पर गव साला होती है वैसी ही गव साला होगी लिए क्यों गव साला है यहाँ पर जितने भी बनने जीव हैं वो किसी भी वज़े से मालो किसी गाउं में चले गई कुत्ते लग गए या वैसे कहीं एक्सिडेंट हो गया वैसे मिल सकते हैं जैसा मेरे बहाई ने बताया तो हम सीधे चलके आपको दिखाएंगे वहाँ पर उसके बाद में इनका एक rescue center भी बना रखा है ये है स्री जगत गुरु जंबेश और गोसारा सनस्ता मुकाम भारती विश्णोई महासभा इसका संचालन करती है तो मैं तो अपील ये भी करूँगा लोगों को यहाँ असपास रहने वालों को यहाँ आप भी यहाँ आते हो तो अपना स्योग दीजिए कुछ भी सरकार से मैं अपील करना चाहूँगा कि ऐसी जगों को आर्थिक मदद दीजिए अब यह देखिए वन्य जीओ है बिल्कुल कितने आराम से खुले गों रहे है इनसान के साथ से इनको कोई प्रोब्लम नहीं है क्योंकि यहाँ पर इनको बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है यहां कि जो करमचारी उनको मैं बार-बार धन्यवाद देना चाहता हूँ पूरे विस्नोई समाज को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जियों के परती जो प्यार आपका है और हम सभी मानव समाज को इनका अनुसरन करना चाहिए विष्णोई समाज का इस मामले में ये देखो बिल्कुल कैसे बैठे हुए है जिस घर में भेड़ बकरिया बैठे होती है ये देखो यहाँ पर मोर हैं जो किसी वज़े तारों में उलज की या वैसे एक्सिजेंट आवस्ता में यहाँ पर आते हैं ये भाई रामकुमार विष्णोई जी है जिनकी वज़े से हम ये देख पाई तो भाई रामकुमार विष्णोई ये वीडियो देख रहे हैं तो उनका बहुत धन्यवाद भाई ये यहाँ पर एक गाय आई आई है तो इसको उठाने कोशिज कर रहे हैं सहारे से ये देखिए हीरन है कितना घुल मिल गया है इनसानों में देखो कितनी मस्ती कर रहा है ने तो इनसानों को देखकर भगते हैं ये देखो कैसे मस्ती कर रहा है इनके परती प्रेम देखिए इनसानों इपरती और यहां के लोगों का प्रेम भी भोज जाता है यह रेस्क्यू सेंटर है यह आपर जो चत्विक्सित आते हैं एक्सिनेंट आते हैं आपर देख रहे होगे बिल्कुल गायल अवस्ता में हैं लेकिन दिखाना जरूरी था इनका प्यार और प्रेम देखिए घायल जितने भी वन्य जीव होते हैं उनको यहां पर लाया जाता है उनका रेस्क्यू किया जाता है जब ठीक होते हैं तो दूसरे कमरे में सिप्ट किया जाता है और अच्छी तरह जब ठीक हो जाते हैं तो फिर इनको गवसाला में सिफ्ट किया जाता है तो मैं सरकार से भी और यहां के आमजन से प्रतेक विक्ति से अपील करना चाहूँगा इस वीडियो के माद्यम से कि इस सनस्ता का सहयोग कीजिए रोड की खूद्र्ति देखेए्टि सुरत रोड है वाई और अभी आपने जो देखा मुक्तिधाम मुकाम गुरु जंभेश और महाराजी का इस थल और समरा थल धोरा जो आपने देखा हालांकि इस समय कोविड के वज़े से मंदिर लगव सारे बंद हैं तो इसलिए मेरे बाहर से आपको व्यू दिखाया जो भी और हीरन गाय कोई भी बनने जीवो आसपास के अलाके में इसे कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो या तो लोग वहाँ पर छोड़ के जाते हैं या फिर वो फोन कर दें और तो फोन से वो वहां से लेने के लिए चले जाते हैं यहां से और वह विस्नोई समाजना इस मामले में क्या बताएं जीवों के परती और बनने वनस्पतियों के परती पेड़ों के परती इतना प्यार और प्रेम है कि दुनिया में यह अद्भूत है यह चीज किसी एक समाज परकरतिक परती हम सभी को होना चाहिए पूरी यह ताल चाहपर जो गांव है यहां पर हमें हीरन देखे आप वो कैमरे में साइद नहीं दिख रहे होंगी लेकिन यहां पर तुरस्ते पी घूमते रहते हैं बहुत अच्छा लगा तो भाई इस सफर का हमें बहुत ही ज्यादा आनन्द आया और जो लाश्ट का एक्स ट्राइड होगी वो कुछ गैप देने के बाद होगी जब चुटिया मिलेंगी तो यह दिए आपने पिछले तीन व्लोग नहीं देखे हैं तो आज जाके देखिए बहुत ही अच्छी राइड हुई मेरे लिए और इसका अंत और भी अच्छा हुआ जिस तरह से पुरू जम्भेश्वर्जी महराद मिलते हैं अगले वीडियो में